श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम जानेंगे इंदिरा एकादशी के बारे में। तो इंदिरा एकादशी हम बना रहे हैं 10 अक्टूबर को। इस एकादशी की जो तिथि का समय है वो है 9 अक्टूबर से दोपहर साढ़े बारह बजे बारह बजकर छत्तीस मिनट से प्रारंभ होगी और 10 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर आठ मिनट पर समाप्त हो जाएगी। हम यह एकादशी 10 अक्टूबर को बनाएंगे क्योंकि हम हमेशा उदया तिथि की एकादशी बनाते हैं, तो हम यह दस एकादशी 10 अक्टूबर को बनाएंगे। इस एकादशी का बहुत बड़ा महत्व है। इस एकादशी में कौन से भगवान की पूजा होगी यह भी मैं आपको बताऊंगी। और यह एकादशी पड़ रही है श्राद्ध पक्ष में। पंचांग के अनुसार अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को पड़ने वाला एकादशी का व्रत बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इस व्रत को करने से व्यक्ति के पापों से मुक्ति मिल जाती है। यह व्रत पितृ पक्ष की दशमी तिथि के अगले दिन यानी एकादशी तिथि को पड़ता है। यह व्रत श्राद्ध पक्ष की एकादशी तिथि को पड़ता है। वैसे तो एकादशी के व्रत में भगवान विष्णु जी की पूजा की जाती है, मगर इस एकादशी के दिन हम भगवान शालिग्राम की पूजा करते हैं। शालिग्राम को भगवान विष्णु का निराकार और विग्रह रूप ही माना जाता है। हर साल पितृपक्ष के दौरान पड़ने वाला यह व्रत करने से हमारे पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है और वह बहुत ही शुभ माना जाता है। उससे हमारे जीवन में सारे कष्ट मिट जाते हैं, खुशियाँ आती है। और पुराणों के अनुसार इस व्रत को करने से हमारे पितृ पाप धुलते हैं, उनसे मुक्ति मिलती है। यदि आपको पितृदोष है तो भी यह आप व्रत करेंगे तो आपको मुक्ति मिलेगी। आइए अब हम जानते हैं कि इंदिरा एकादशी व्रत को हम कैसे करें। एकादशी तिथि पर पड़ता है श्राद्ध की यह व्रत, तो इस दिन हमें कुछ श्राद्ध के नियम भी करने पड़ते हैं। इस व्रत को करने से पहले पितृ पक्ष की दशमी के दिन नदी में तर्पण करें और ब्राह्मणों को भोजन कराएं। इसके बाद आप खुद भी भोजन कर लें, मगर इतना ज़रूर ध्यान रखें कि दशमी के दिन सूर्यास्त के बाद भोजन ग्रहण ना करें। फिर एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर व्रत का संकल्प लें और भगवान विष्णु की पूजा करें और पब्जा करने के बाद दोपहर में फिर से श्राद्ध तर्पण करें और ब्राह्मणों को भोजन कराएं। फिर अगले दिन पूजा करने के बाद दान दक्षिणा का काम करें, उसके बाद आप पारण कर लें, यानी कि ग्यारह तारीख को। और आप दान पुण्य अपनी श्रद्धा भक्ति के हिसाब से कर सकते हैं। यदि आप ब्राह्मणों को भोजन नहीं करा सकते हैं तो आप सीधा दान भी दे सकते हैं, वह भी दान बहुत अच्छा दान होता है। और आप ध्यान रखें, उस दिन आप व्रत नहीं भी करते हैं तो सात्विक भोजन करें। आप लहसुन प्याज उस दिन बिल्कुल ना खाएं, चावल भी बिल्कुल ना खाएं, तुअर की दाल भी बिल्कुल ना खाएं।
आप उस दिन सर नहीं धोएं और नाखून नहीं काटें, ऐसी बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। और सबसे बड़ी बात, हम जब व्रत करते हैं तो हम किसी का दिल ना दुखाएं, उससे ही हमें बहुत पुण्य मिल जाता है। अब हम जानते हैं हमारी एकादशी की पौराणिक कथा क्या है, आइए हम सुनते हैं। ऐसा कहा जाता है कि सतयुग में एक इंद्रसेन नाम का राजा था और वो विष्णु भगवान की सच्चे दिल से पूजा पाठ करता था। एक दिन नारद मुनि इंद्रसेन के पास उसके स्वर्गीय पिताजी का संदेश लेकर गए। नारद जी ने कहा कि जब वह कुछ दिनों पहले यमलोक गए थे, तब उनकी राजा इंद्रसेन के पिता से भेंट हुई और पिता ने बताया कि उन्होंने अपने जीवन काल में एकादशी का व्रत किया था, जो किसी कारणवश भंग हो गया था। इसकी वजह से उन्हें अभी तक मुक्ति नहीं मिली और वो अभी भी यमलोक में ही हैं। फिर नारद जी ने यह बात राजा को बताई कि अगर आपने पिताजी को मुक्ति आप दिलवाना चाहते हैं तो अश्विन माह की इंदिरा एकादशी का व्रत रखना होगा। इस व्रत को करने से पिताजी को मोक्ष की प्राप्ति होगी और वह बैकुंठ धाम को चले जाएंगे। यह सुनकर राजा ने अपने पिता के लिए इंदिरा एकादशी का व्रत रखा और पूरे विधि विधान से इस व्रत में किए जाने वाले कार्य को किया। उसके बाद पितृपक्ष के एकादशी तिथि को इंदिरा एकादशी की व्रत करने की परंपरा शुरू हो गई। तो यह व्रत करना बहुत ही अच्छा होता है। यदि हमें पितृदोष है तो आप यह व्रत करें तो बहुत अच्छा रहेगा, आपका जीवन मंगलमय होगा, जो आप चाहते हैं वो आपको सब मिलेगा। क्योंकि हमें पता नहीं होता है कि हमें पितृदोष है या हमारे पूर्वज परेशान हैं, तो आप यह व्रत ज़रूर करें, पूरी श्रद्धा भक्ति के साथ करें। अब हम इंदिरा एकादशी के कुछ व्रत के नियम जान लेते हैं। क्योंकि यह व्रत हमारे पितृ पूर्वजों के लिए करा जाता है, इसलिए इसमें ये बातें ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। इंदिरा एकादशी व्रत पितृ पक्ष में एकादशी तिथि के दिन रखा गया है, ये आपको मैं पहले बता चुकी हूँ। इंदिरा एकादशी अश्विन मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को कहते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार एकादशी के दिन, पावन दिन, हमें चावल का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन चावल का सेवन करने से मनुष्य के जन्म रेंगने वाले जीव की योनि मिलती है। इस दिन लोग व्रत नहीं रखते हैं तो भी उन्हें चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुकी थी कि आपको सात्विक भोजन करना है, चावल नहीं खाना है। एकादशी के दिन हम भगवान विष्णु जी की पूजा करेंगे। हम इस दिन खास करके शालिग्राम भगवान की पूजा भी करेंगे। एकादशी के दिन हमें स्वच्छ रहना चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा करें, शालिग्राम जी की पूजा करें।
उससे आपको विशेष लाभ मिलता है। एकादशी के दिन महिलाओं का अपमान करने से व्रत का फल बिल्कुल भी नहीं मिलता है। सिर्फ एकादशी के दिन ही नहीं, व्यक्ति को किसी भी दिन महिलाओं का अपमान नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति महिलाओं का सम्मान नहीं करते उनके जीवन में कई तरहों की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। उन जो व्यक्ति महिला के घर में इज्जत नहीं करता उसके घर में लक्ष्मी जी का वास भी कभी नहीं होता है। एकादशी के पावन दिन हमें मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन ऐसा करने से जीवन में तमाम तरह की परेशानियों का हमें सामना करना पड़ता है। इस दिन व्रत करना चाहिए। अगर आप व्रत नहीं कर सकते तो एकादशी में सात्विक भोजन करें, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। एकादशी के दिन विष्णु का सहस्त्र नाम पाठ करें, भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। यदि आप किसी कारण से व्रत नहीं कर सकते हैं तो इस दिन विष्णु भगवान का ध्यान करते हुए सात्विक रहें, झूठ बिल्कुल भी नहीं बोले और किसी का मन नहीं दुखाएं और निंदा से बचें। निंदा हमें वैसे भी किसी की नहीं करना चाहिए। एकादशी के दिन आप ध्यान रखें कि हमको तुलसी जी को स्पर्श नहीं करना चाहिए और जहाँ तक हो सके एकादशी के दिन हमें तुलसी जी को जल भी नहीं समर्पित करना चाहिए। दूर से ही उनकी पूजा करनी चाहिए। दीप प्रज्वलित कर सकते हैं आप लोग, पर उन्हें जल भी नहीं चढ़ाया जाता है। कहा जाता है कि उस दिन हम लोगों का उपवास रहता है तो तुलसा जी का भी उपवास रहता है, इसलिए उनका हमें जल नहीं चढ़ाना चाहिए। आपको कैसे ग्यारस का पारण होगा 11 अक्टूबर को। पारण करने की विधि, सुबह स्नान आदि करके पंडित जी का सीधा निकाल के उस पर संकल्प छोड़कर, यदि आप देने में उस टाइम असमर्थ है तो संकल्प छोड़कर साइड में रख दीजिए, बाद में कभी दे दीजिए और चावल खा कर ही पारण कीजिए। तो आपको कैसी लगी यह वीडियो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जय श्री कृष्णा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद। ऐसी ही वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।